हालो स्टुडेंट, गुड मार्निंग, वेलकम तो वर मेट्स क्लास, प्रिविएस वीडियो में हमने क्वेश्चन 20 तक कंप्लीट कर दिया था, आज जो हम क्वेश्चन 21 से कंप्लीट करेंगे, ओके, जो स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन नमबर 21, सब्सक्रिक्ट 4 मिनिट 35 सब्सक्रिक 15, सब्सक्रिक 15, second minute के नीचे minute रखेंगे second के नीचे second रखेंगे यहाँ पे सब्सेट कर रहें इसलिए minus की sign करेंगे अब देखिए 18 minus certified तो नहीं होगा सो हम यहाँ पर क्या करेंगे वन minute यहाँ से less करके वन minute यहाँ पर बोरो देगे 12 को cut करके यहाँ पर 11 minute हो जाएगी और 1 minute हम second में convert करेंगे so 1 minute is equal to 60 second होती है so 60 second plus ये 18 second कितनी हो जाएगी 78 second अब minus कर सकते है देखे 8-5, 3, 7-3, 4 और 11-4, 7 यानि कि आपका answer क्या आया है 7 minute 43 second clear question number 12 देखते है what time will it be first है उसमें A 4 hour after 11 pm 11 pm के बाद 4 hour यानि कि कितने बज़े होगे 11 से 12 1, 2 और 3 होगा after 4 hour हम 11 में add करेंगे तो कितना हो जाएगा 12, 1, 2, 3 कितने बज़े होगे 3 और 12 के बाद ये pm में दिया है 12 के बाद क्या हो जाएगा 3 am फिर भी 6 hour after 9 am 9 बज़े है 9 o'clock उसमें 6 hour after यानि कि इसके में 6 hour add करनी है तो करते है 10, 11 10, 11, 12, 1, 2, or 3 6 hour add करेंगे यानि कितने बज़े होगे 3 लिकिन 12 बज़े के बाद क्या हो जाता है एम है तो 12 बज़े की बाद क्या हो जाएगा पी-एम यहां पर क्या लखेंगे 3 पी-एम और फिनिश कब करती है 5.35 पी-एम तो हमें क्या फाइंड करना है कि लोंग डीड इट टेक हर तू दू धा हमबक यानि की हमबक करने में उसको कितना टाइम लखते है तो हम क्या कर देंगे फिनिशिंग टाइम माइनस स्टार्टिंग टाइम तो हमें उसके बीच का टाइम पता चल जाएगा कि कितने टाइम में उसने जो हमबक है हमबक करने में उसने कितना टाइम लिया तो करते है हावर अ मिनिट हावर अ मिनिट तो फिनिशिंग टाइम माइनस स्टार्टिंग टाइम सो हवर मिनिट को लिख दिया 5 35 मिनिट and 4 4 हवर 20 मिनिट अब मैनस करते हैं 5-0 5 3-2 1 और 5-4 1 यानिकी क्या answer आया 1 हवर 15 मिनिट सो जैनिफर ने हमबग करने में कितना टाइम लिया 1 हवर 15 मिनिट अब नेक्स लिखते हैं नेक्स्ट है question number 24 question number 24 में क्या कहा है convert 7 minutes 32 seconds into seconds आपको 7 minutes 32 seconds को second में convert काई है 32 तो already second में है 7 minutes को हम क्या करेंगे second में convert 1 minute is equal to 60 seconds होते है so 7 minutes is equal to कितने हैं so हम क्या करेंगे 60 multiply 7 7 zeros are 0 और 7 six are 42 okay 420 seconds आई उसमें 32 seconds तो already यहां पे दी है वो हम क्या करनेंगे इसमें add करतेंगे so हब क्या हो जाएगा 0 plus 2 2 2 plus 3 5 और 4 का 4 so कितने seconds आएगे 452 seconds clear next देखते है question number 25 Suresh went to his friend house at 1.50 p.m. his father asked him to be back home in 1.45 minutes what time does Suresh need to be at home? आपको क्या काया एग जो Suresh है वो अपने friend के घर पे जाता है 1.50 p.m. को और उसके father ने क्या कहा है कि तुम्हें घर वापस आ जाना है 1.50 मिनिट के अंदर 1.50 मिनिट के बाद उसको घर वापस आ जाना है what time does Suresh need to be at home? यानि कि Suresh को घर कितने बज़े वापस आना होगा कितने बज़े तक उसको घर वापस आना होगा इतने बज़े 1.50 को निकलता है और उसको कितने बज़े के बाद आना है 1.45 मिनिट के बाद 1.45 मिनिट उसमें एड कर देंगे तो बता चलेगा कि उसको कितने बज़े वापस आना है तो लिखते है हावर और मिनिट 1.50 मिनिट कितने मिनिट के बाद आना है 1.45 मिनिट के बाद दुना का एडिशन कर देंगे 5.5 प्लस 5 10 का 0 1 यहाँ पर 1.1 प्लस 1 2.2 प्लस 4 6.1 प्लस 1 2.2 हावर 60 मिनिट अभी 60 मिनिट है उसको हाँ convert कर देते हैं 1 हावर इसवर इसवर तो 60 मिनिट होते है तो इसमें 60 मैनिस करेंगे और यहाँ पर 1 हावर एड करेंगे 2 और कितनी हावर हो जाएगी 3 और यहाँ पर 00 यानि कि उसको कितने बज़े को घर वापस आना पड़ेगा 3 प्लस को घर वापस आना पड़ेगा उसके बाद question number 26 देखते है Sheila reached to the library at 12.05 pm the bus ride to the library lasted 45 minutes at what time did Sheila board the bus यानि कि Sheila है वो लाइबरी कितने बज़े पहुंची है 12.05 pm और जो बस है वो लाइबरी पहुंचने में कितने मिनिट लेती है 45 minutes में लाइबरी पहुंचा देती है so at what time did Sheila brought the bus यानि कि Sheila कितने बज़े बस में पहुंचने में पहुंची होगी तब जाके वो 12.05 को लाइबरी पहुंची तो हम क्या कर देंगे 12.05 12.05 12.05 को पहुंची है उसको कितना टाइम लगा है पहुंचने में 45 minutes so 45 minutes हम माइनस करेंगे तो पता चल जाएगा कि starting time कोई सा होगो कितने बज़े वो बस में पैठी होगी okay समक्या करेंगे 12 और 5 minutes minus 45 minutes करेंगे देखे 5 minutes में से minus 45 minutes तो होगी नहीं सो हम यह से उसको पूर हो देगे सो 12 को कट करके यहां पे 11 वर 1 hour इसको देगी यहां कि 60 minutes में convert होगा so 60 minutes plus 5 अल्रेड़ी है यानि कि इसको कट करके हम टोटल कितनी मिनित लिखेंगे 65 minutes अब माइनस हो जाएगा 5-5, 0, 6-4, 2 और यहां पे कितना होगा 11 यानि कि उसने कितने बचे वो शीला जो है बस में बैठी होगी 11.20 a.m. को बस में बैठी होगी clear? next देखते है question number 27 बहुत ही easy है ध्यान दीजिएगा जल्दी समझ में आ जाएगा okay write the time in figures okay आपको write time लिखना है quarter 23 in the evening okay आपको quarter 23 कहा है यानि कि quarter 2 में कितने फ्री देखती है 245 minute अभी 3 बच जने में 15 minute बागी है quarter two है तब कितने बचे होगी evening है इसलिए हम क्या लिखेंगे पी-म लिखेंगे तैम क्या होगा 235 आपको याद रखना है quarter 2 हो आपten को रखना रखना है . यहाद रखना है . एक इसे बांने क्बूनुट्स के नचोटruck कुक्ना ननचोट बहुत चुपी है genome 20 a.m. clear next देखते है question number 28 convert into hour हमें hour में इसको convert करना है देखिया क्या दिया है 4 days 18 hours 18 hours है सिर्फ 4 day को हम क्या करेंगे hour में hour में hour आपको पाता है 1 day is equal to 24 hours होता है तो हम क्या करेंगे 24 x 4 देखिया मैंने यह आपर किया है 4 4s आ 16 16 का 6 1 carry 4 2s आ 8 plus 1 9 96 हुआ और 18 ओल्रेडी दिया है सो 18 हम यहाँ पर add कर देंगे सो क्या आजएगा 6 plus 8 14 का 4 1 carry 9 plus 1 10 plus 1 11 यानि कि कितने hours होगे 114 hours अब 20 days को hours में का 1 day is equal to 24 hours तो 20 days multiply हम क्या करेंगे 24 ओके सो देखिये करते है 00 होगा इसलिए यह हम 0 यहाँ पर रख देखेंगे clear 24 ओक्राइट 22 ओक्राइट कितना आया 480 hours clear next देखते है question number 29 convert 8 hour into second 8 hour को हमें second में convert करना है अब सबको बता है 1 hour is equal to कितनी second होती है 3600 सेकंड होती है 108 hour को करना है हम क्या करेंगे 3600 multiply 8 करतेंगे तो देखिये हैं यहाँ पर करते है 00 जा 0 80 जा 0 8 6 ओक्राइट 48 48 का 8 4 यहाँ पर carry 38 3 जा 24 plus 4 28 सांसर क्या आया 28800 सेकंड clear next देखते है question number 30 a school start at 7.20 a.m. it works for 5 hours 20 minute at what time does the school close यहाँ कितने बचे start होती है 7.20 को start होती है और वर्क उसमें कितना चलता है 5 hours 20 minute तक उसका work चलता है तो क्या कहा है हम find करने के लिए कि school है उसका closing time क्या होगा कितने बचे वो close होती है वो time हम find करना है तो देखिये 7.20 को start होती है 5 or 20 minute चलती है तो हम क्या करेंगे 5 or 20 minute इसमें एड करतेंगे तो बता चल जाएगा कि school है वो कितने बचे close होती है देखिये 7.20 स्टार्टिंग टाइम है और वर्क कितना टाइम करती है 5.20 अब एड करते है 0 प्लस 0 2 प्लस 2 4 7 प्लस 5 12 तो जो school है वो कितने बचे close होती है 12.40 को यानकि 12.40 को जो school है वो close हो जाती है student को छुट्टी हो जाती है clear question number 31 देखिये in a 24 hour clock the time corresponding to 12 noon is 12 noon का time है तो hours में convert करना है 24 hour clock में तो यह इस तरह से होता है 12 इस तरह से होता है मैंने क्या काया था hours में करना हो तो colon को निकाल देना है direct हम लिख सकते है 1200 hours clear next केक्ते है question number 32 question number 32 में क्या काहा है the blanks hand move the fastest inner clock cloak में जो कौन सा hand होता है यह वो सबसे फास सिलता है second वाला सो हम क्या लिखेंगे seconds okay anti-meridian यानि कि AM and post-meridian यानि कि PM R blanks word यानि कि AM और PM कहां से यह words आए है यह कैसे words है Greek words है okay तो देखें question number 34 क्या का है put greater than, less than or equal in the boxes इसमें हमें greater than, less than लिखना है यह मैंने notebook में लिखा है और आपको भी यह notebook में लिखना है कि यहाँ पर कोई कहीं पर स्पेस नहीं आपको करने के लिए क्योंकि यह देखते हैं 7 hours 400 minute यह निकि यह minute में दिया है यह hours में दिया है तो hours को में minute में convert करना पड़ेगा तो बता चलेगा नो कौन बड़ा है कौन चोटा यह मैंने notebook में किया है और आपको भी यह basic question number 34 है वो notebook में लिखना है चले देख लेते हैं notebook में देखिया 7 hours और 400 minute तो 7 hour को हम minute में convert कर देंगे 1 hour is equal to 60 minute होती है so 700 is equal to कितनी 60 multiply 7 कर देंगे so 7 0 is a share of 7 7 6 are 42 यानिकि क्या answer आएका 420 minute हो यहाँ भी क्या है 400 इसका क्या हो रहा है 420 minute यानिकि यह बड़ा है so sign कौन से आएगी less than की clear next देखते है b b में है 5 days और 120 हवस तो हमें क्या करना पड़ेगा d को हवस में convert करना पड़ेगा 1 day is equal to 24 hours तो 5 days is equal to कितने सो क्या करेंगे 24 multiply 5 करेंगे 24 multiply 5 5 4 सा 20 का 0 2 carry 5 to the 10 plus 2 12 यानिकि 120 हवर सा है और यहाँ पे भी 120 हवर से यानिकि दोनों से हमें तो क्या आजाएगा दोनों equal ओके इसलिए क्या करेंगे equal किसा है ओके उसके बाद c देखते हैं 2 hours 20 minutes और 220 minutes है ओके यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा सब minute में convert पड़ेगा करना पड़ेगा ओके 60 minutes है 1 hour is equal to 60 minutes कितनी हो जाएगे 60 plus 60 120 minutes और 20 minutes यहां पर अल्रेड़ी आपको दी है तो वो 28 कर देंगे तो क्या हो जाएगा 140 minutes आएगी ओके और यहां पर कितनी है 220 minutes तो कौन बड़ा हुआ 220 minutes बड़ा हुआ यानि कि कौन से सायन आएगी greater than की clear अब देखते हैं next question question number 35 calculate the time time को हमें calculate करना A में क्या दिया है from 9.10 a.m. to 2.15 p.m. on the same day एक ही दिंग में हमें यह find करना है इसके बीच का time calculate करना है okay यह एम एम में दिया है यह पी एम में दिया है okay so हम क्या कर देंगे 24 hour clock में convert कर देंगे okay तो 12 बज़े में to add करने है 13 और 14 यानि कि क्या हो जाएगा 14 और 50 minute अता जलाना किस तरह से किया है पी एम है यह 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 बारा बचे की बात का time है और 24 hour clock में convert कर दिया इसलिए कितना हो गया 14 hour 50 minute okay same day इसलिए अब इसके बीच का time find करना है सो हम क्या करेंगे 14 hour 50 minute minus 9 hour 10 minute कर देंगे देखिए कि अवर 1 minute 5 minus 0 5 1 minus 1 0 14 minus 9 क्या आएगा 5 तो किकना time होगा 5 hour 5 minute clear इसमें भी इस तरह से करना है B from 10.35 pm to 5.20 pm on the next day यह next day का है ओके अब देखिए PM है यह होता तो 12 hour में होता यह 24 hour में है इसलिए 10 में हमें क्या एड़ करना पड़ेगा 12 एड़ करना पड़ेगा तमचे के 24 hour की clock में convert होगा PM है इसलिए ध्यान रखिएगा तो सो ट्याल सोरी 10 प्लस 12 कितने हो जाएगा 22 and 35 minute और यह कितने है 5 20 यह भी पीम है इसमें भी 12 एड़ करना पड़ेगा यानिकि 12 प्लस 5 कितने होते है 17 20 मिनिट लेकिन यह नेक्स टेर है दूसरा दिन होगा इसलिए इसमें हमें क्या करने का पड़ेगा 24 और एड़ करना पड़ेगा ओके सो 17 और 24 और कितना हो जाएगा 7 प्लस 4 11 का 1 और 1 क्यारी यानिकि कितना हो जाएगा 4 41 और और 20 मिनिट हो जाएगी ओके यह यहां पर इखा दिखने दा है 41 और 20 मिनिट हो जाएगी ओके बीचका टाइम करना है ओके सो मैंस करते हैं 24 और 20 मिनिट माइनस 12 प्लस 2 22 है 22 और 35 मिनिट अब देखे माइनस करते हैं 20 मेंस से 35 मिनिट नहीं होगे सो यहां पर बोरो देखे 41 को कट करके यहां पर 40 और 1 हवर इसको देंगे यानि कि 60 मिनिट में करके देंगे 60 प्लस 20 मिनिट और यानि कि 60 प्लस 20 कितना हो जाएगा अब मैनस कर दे 80 मिनिट माइनस 35 कितना हो जाएगा 45 मिनिट और 40 माइनस 22 18 हवर आएगा ओके सो टाइम कितना हुआ 18 हवर 45 मिनिट क्लियर इस तरह से अब नेक्स देखते हैं question number 36 add 30 sorry 13 hours 38 minute and 6 hour 44 minute हमें addition करना है okay कर कर के है चलो 13 hour 38 minute 6 hour and 44 minute 8 plus 4 12 फेल का टू 1 करी 3 plus 1 4 4 plus 4 8 3 plus 6 9 और 1 का 1 यान यान की क्या है का 19 hour 82 minute लेकिन हमें हावर को ए मिनिट को हावर में convert कर देते हैं तो 1 hour is equal to 60 minute, so 60 minute less करेंगे और 1 hour इसमें add करेंगे 2 मैंनस 0, 2 8 मैंनस 6, 2 यानि कि 22 minute हो गई, 1 hour इसमें add किया यानि कि 19 प्लस 1 क्या हो गया 20, अब का time क्या मिला? एडिशन का 20 hour 22 minute, clear? अब next देखते हैं question number 37, change into 12 hour clock time, 12 hour की clock में इसको convert करना है यह दिखे, 24 hour है, 12, 12 की clock में convert करना है, so क्या हो जाएगा? 12, 24 am, okay, फिर क्या दिया है आपको? 18 hour 35 minute, यह दिखे, यह 24 hour की clock में है, सो इसको 12 को clock में convert करना हो, सो इसमें से क्या करना पड़ेगा? 1200 माइनस करना पड़ेगा, यह दिखे, किया है, 18, 35 और 1200, माइनस कर दिया, 5 का 5, 3 का 3, 8 मैनस 2, 6 और 1 मैनस 10, यह दिखे, कितना time हो वक हुआ होगा? 6.35 PM, क्लियर? अब नेज़ दिखे, question number 38, change into 24 hour clock time, 24 में convert करना है, अब देखे, 12.32 PM दिया है, इसलिए डायरक कॉलम निखल के, क्या हो जागा? 12.32 hours, ओके? और यहां पर दिखे, 7.47 PM दिया है, तो इसको 24 में convert करना हो, तो हमीं क्या करना पड़ीगा? 1200 एड़ करना पड़ीगा, ओके? 1200 और 7.47, निकाल के, हम एड़ कर गेंगे, 0 प्लस 7, 7, 0 प्लस 4, 4, 2 प्लस 7, 9, और 1 का बाद, नहीं कि कितना आएगा? 1,942, 47 hours, clear? अब उसके बाद, next है, question number 39, how long is it between 1,540 hours and 2,000 hours? ओके, आपको कितना लोग है, यानि कि इसके बीच का time कितना है, वो find करना है, यानि कि माइनस करेंगे, 2,000, 1,540, okay, hour and minute, इस तरह से भी कर सकते हो, और direct भी कर सकते हो, okay, जो देखे, करते हैं, 2,000, 1,540, 0-0, 0, sorry, इस तरह से नहीं कर सकते है, minute लिए, इसलिए, अब बेखे, यहां पे 20 hours से, यहां पे 0 minute में से 40 minus नहीं कर सकते, इसलिए 1 hour यहां पे बोरो देगे, इसको 20 को कट करके, 19, 60 minute यहां पे देगे, 60 minus 40, 20 minute और 19 minus 15, 4 hour, so time के आएगा, 4 hour, 20 minute, clear, next देखते है, last question है, ध्यान दीजिएगा, इस आरे question आपको, अच्छे से वीडियो देखना है, दो दो बाद देखेगा, तब जाके, अच्छे से समझ में आएगा, okay, देखे, question number 40, क्या कहा है, अनिल is on a holiday at the seaside, अनिल है, वो holiday पर जाता है, seaside पर, okay, high tide on, अन्थे डेख वोजट, 16, 30 hour, यानि कि high tide है, वो, यानि कि भरती जो होती है, ना, seaside पर, okay, समंदर पर, okay, सुबू भरती है, वो कब आ रही है, 60 hour, sorry, 16, 30 hour, पर आ रही है, तो next high tide will be in 12 hour, 24 minute, okay, so next day, जो वो tide है, high tide, वो कब आने वाली है, 12 hour, 24 minute के बाद आने वाली है, okay, so what time will it be 10, so तो जब वो आएगी, तब कितने बज़े होगे, कितने बज़े वो आने वाली होग में, find कर दा है, so हम क्या करेंगे, यह पहले दिन पर इतने बज़े आई है, उसके बाद 12 hour, 24 minute के बाद आईगे, कितने बज़े जो है, high tide होने वाली है, so हम करते है, पहले तो यह हमें 24 hour clock में दिया है, so वो हम 12 hour clock में convert करेंगे, so इसमें क्या करेंगे, हम मैनस कर देंगे, तब जाके पता चालेगा कि कितने बज़े जो है, high tide हुई है, okay, so 12 मैनस कर देते है, 0-0, 0-3-0, 3-6-2, 4-1, यानि कि 430 को जो है, वो high tide हुई थी, उसके बाद 12 hour 24 minute के बाद होने वाली है, so हम इसमें add करेंगे, okay, so 430 और 12, 24, 0-4, 4, 3-2, 5, 4-2, 6, 0-1, 1, यानि कि 16 hour 54 को high tide होगी, लेकि यह 24 hour clock में है, हम इसमें 12 hour clock में convert करना हो, so हम इसमें से 1200 मैनस करते है, so कर देते हैं, चलो 1200 यहाँ पर माइनस तक ही पता चले का ना कि कितने बचा हाई टाइड होने वाली है, next day को, okay, देखिए, 4-0, 4, 5-0, 5, 6-2, 4, 1-1, 0, यानि कि 454 एम को high tide होने वाली है, पहले दिन पर कप हुई थी, 430, 30 को हुई थी, और next day को कप होने वाली है, 454 पर हाई टाइड होने वाली है, क्लियर, ओके, अब इस वीडियो में, को, इस question में आपको, कोई भी doubt या query हो, 21 से लेकर 40 कोई भी doubt या query हो, आप मुझे comment box में जाके, बता सकती हो, ओके, और ये वीडियो आपको अच्छे से 2-3 बार देख लेनी है, फिर जाके, खुद से सारे question आपको workbook पे लिखने है, complete करने है, कोई भी देख देख के नहीं करेगा, पहले खुद से, पहले 2-3 बार वीडियो देख लेने हैं, फिर खुद से सारे जो सर्म है, और solve करने हैं, लिखने हैं, उसके बाद आपको, जो मैं PDF भेजूंगी इसका, उसमें से देख के आपको answer verify करना है, कि कहाँ पे आपने mistake की है, कहाँ आपको समझ में नहीं आया है, जहां समझ में नहीं आया है, वहाँ दुबारा वीडियो देखना है, clear? अच्छे से देख लेना, कोई क्यारी हो, तो कॉमेंट बॉक्स में जाके मुझे बता देना, इसके साथ हमरा यह चैप्टर भी जो है, वह चैप्टर नमबर 4 वर्क बुक में complete हो रहा है, इसके बाद हम टेक्स बुक में चैप्टर नमबर 5 है, वह करेंगे, अके? Thank you.